नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, जैसे कि हमारा Quarter3 सीजन की Result के सीजन की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर एक और share का एक और share का Result आया है। आज है तेरह जनवरी और रात के ग्यारह बज रहे हैं। तो हमारा जो एक और share आया है वो है plastiblends India limited. Plastic blends India plastiblends India limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आप अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए प्लास्टिक ब्लेंड्स के बारे में बात करते हैं तो देखिए कंपनी बेसिकली क्या करती है, ये देख रहे हैं आप प्लास्टिक, इस तरह के प्लास्टिक ब्लेंड्स यानी कि इस तरह के प्लास्टिक जो बनती है, पॉलीथीन बनती है, इस तरह के प्लास्टिक जो बनते हैं उसके अंदर ये इनका काम है, ठीक है ना। वाइट प्रोडक्ट यानी कि देखिए आप देखते हैं पॉली कलर जो होते हैं, पॉली कलर का मैन्युफैक्चर ये लोग करते हैं। इस तरह के ये पॉलीफैक्चर यानी कि प्लास्टिक को जो कलरिंग देना है, यानी कि शीट देखिए आपने, और हमारा जो आपने गाड़ियों का देखेंगे स्टीयरिंग के जो प्लास्टिक के बने होते हैं, कार्बन के, पॉली कार्बन के, वो भी इनका काम है, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरह के ये देखें, ये ये सब चीज़ें इन लोगों का काम है। ये जो है ना, ये ये जो प्लास्टिक जो है, ये इस चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग लोग कंपनी करती है, इस चीज़ का इन लोगों का वर्किंग है। तो आपको मोटा मोटा थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू समझ आ रहा होगा कंपनी का वर्किंग क्या है। प्लास्टिक ब्लेंड्स का वर्किंग यही है, ये कलर्स को साथ में लेके प्लास्टिक का इनोवेशन करता है, प्लास्टिक के साथ इनोवेटिव करते हैं ये लोग। तो बेसिकली इनका काम क्या है, मर्जिंग आइडियाज़ करते हैं, एम्पावर प्लास्टिक्स। तो प्लास्टिक्स को कैसे एम्पावर में, यानी प्लास्टिक को किस तरह से यूज़ किया जाए एम्पावरिंग में, उस तरह का ये लोग इनका वर्किंग है। तो कंपनी का काम तो आपको समझ आ गया, क्योंकि जिस तरह से आपने कंपनी का प्रोडक्ट देखेंगे आप, तो कंपनी के प्रोडक्ट में आपको देख समझ आ रहा होगा किस तरह के प्रोडक्ट में कंपनी वर्किंग है। तो इस तरह के प्रोडक्ट आपने देख लिए। तो अब चलते हैं इसका Result क्या आया Quarter3 का, क्या सही समय से बाय करना वो भी समझेंगे, Result कैसा रहा वो भी समझेंगे। तो ज़्यादा समय ख़राब नहीं करता, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए इसके अंदर इस तरह के प्लास्टिक्स देख रहे हैं, ये चिट बटन है अपने, तो इस तरह के प्लास्टिक्स का काम ये लोग करते हैं। तो आज चलते हैं इसका जो Quarter3 का Result आया वो देखते हैं। तो ये nse BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है। तो इसका जो Result आया था वो आया था शाम के साढ़े पाँच बजे मार्केट बंद होने के बाद, ठीक है ना, आज ही आया तेरह जनवरी को। तो ये देखिए इसका Result आया, ये है लैक्स के अंदर Result है। तो यहाँ पे पूरा आउटकम पूरा क्लियर नहीं है। हम चलते हैं स्कैनर के साइड पर। तो सबसे पहले इसका मार्केट कैप समझते हैं, nse BSE पे दोनों मिलेगा आपको प्लास्टिक ब्लेंड्स। तो इसका मार्केट कैप है छः हज़ार तीन सौ छः छः सौ चौंतीस करोड़ रुपये का। स्टॉक पी चल रहा है सत्रह पॉइंट सात का, स्टॉक आर ओ सी चल रहा है सिक्स पॉइंट टू परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी एक सौ तैंतीस बहुत अच्छी है, और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसके बारह बारह पॉइंट टू परसेंट की है, और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया one point sixty four percent dividend दिया कंपनी ने, फेस वैल्यू इसकी पाँच रुपये की है। तो देखिए कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है, कंपनी अपना कर्जा कम किया, कंपनी ने डिविडेंड मेंटेन रखा है twenty five point sixty five percent company ने डिविडेंड अपना मेंटेन रखा है। अब चलते हैं हम Quarter3 के Result की बात करें तो हमारा जो Quarter3 का Result है उसके ऊपर बात करते हैं। तो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस Quarter3 का Result जो आज आया, इसकी सेल हुई है एक सौ चौहत्तर लाख की, और इसका ऑपरेशन प्रॉफिट है बीस लाख का और अदर इनकम है इसकी एक लाख की, इंटरेस्ट भी इसको एक लाख का है, डेप्रिसिएशन भी चार लाख का है। तो इसको ऑपरेशन प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट आया था इनको बारह लाख का और ईपीएस आया था, ईपीएस उनका फोर पॉइंट सिक्सटी फोर, चार पॉइंट चौंसठ और प्रीवियस क्वार्टर इनके सेल थे एक सौ एक सौ इकहत्तर लाख की और प्रॉफिट था इनका ग्यारह लाख का, नेट प्रॉफिट था छः लाख का और ईपीएस था जीरो बारह पॉइंट टू पॉइंट बारह। देखिए सेल में भी इजाफा देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाइज और ऑपरेशन प्रॉफिट में भी इजाफा देखने को मिला और नेट प्रॉफिट में दो फिफ्टी परसेंट इजाफा देखने को मिला और ईपीएस में फिफ्टी परसेंट इजाफा देखने को मिल रहा है आपको। टू पॉइंट ट्वेल्व से बढ़ के फोर पॉइंट सिक्सटी फोर हो गया। सितंबर क्वार्टर के अंदर जो इनका आउटकम था, यानी कि जो इनका ऑपरेशन प्रॉफिट था, यानी नेट प्रॉफिट छः लाख से बढ़ के दिसंबर क्वार्टर में बारह लाख हो गया, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। और ईपीएस हमारा टू पॉइंट ट्वेल्व से बढ़ के फोर पॉइंट सिक्सटी फोर, ये भी बहुत अच्छा है। अब चलते ये ईयर वाइज देखते तो ये ईयर वाइज सेल में पंद्रह परसेंट इजाफा देखा देखने को मिला है। दिसंबर 2020 के अंदर इनकी सेल थी 160 लाख की, वो बढ़ के हुई एक सौ चौहत्तर लाख और ऑपरेशन प्रॉफिट 20 लाख का तो सेम आया 20 लाख और नेट प्रॉफिट में एक एक लाख की बढ़त देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट इनका 11 लाख का था दिसंबर दिसंबर में, तो ये बढ़ के हुआ 12 लाख और ईपीएस इनका 4.38 से था, बढ़ के चार पॉइंट सिक्स चौंसठ हो गया। तो देखिए सेल में ग्रोथ देखने को मिली है, सेल में क्वार्टर क्वार्टर में भी ग्रोथ देखने को मिली है, ईयर ईयर भी देखने को मिली है। और प्रॉफिट के अंदर भी देखिए प्रॉफिट सेम आए, ऑपरेशन प्रॉफिट में एक परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है और ईपीएस में भी एक परसेंट ग्रोथ देखने को मिली है। बाकी कंपनी का जो Result है काफ़ी अल्टीमेट आया। कंपनी का एक्सपेंस देखते हैं, और चीज़ देखते हैं कंपनी के अंदर और क्या आउटपुट निकल के आया है। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, सेगमेंट काफ़ी अच्छा है इसका। तो बेसिकली हम लोग यही देखना होता है क्योंकि हमारा अभी आ, क्या होता है, हमें ईपीएस और ये सब चीज़ें हमें मेंटेन रखनी पड़ती है कि हमारे को क्या बेनिफिट मिल रहा है Result के अंदर और कोई Result के अंदर और कोई कोई वैसी तो नहीं है अप्रोक्स, ठीक है ना। Result काफ़ी अच्छा है, ग्रोथ देखने को मिली है, टू परसेंट सिक्वेंशियली ग्रोथ देखने को मिली है क्वार्टर टू से और क्वार्टर क्वार्टर वाइज इनके सेल में इजाफा देखने को मिला है और बाकी सब चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं कंपनी की। वैसे कोई घबराने की बात, कंपनी का Result काफ़ी अल्टीमेट आया है। तो इसके बिहाफ पे कल इस शेयर के अंदर तेज़ी देखने को मिलेगी। अब चलते हैं शेयर के अंदर मूवमेंट क्या बना वो समझते हैं, क्या सही समय से पहले, उससे पहले हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं, अगर अपडेट हो गई होगी तो। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी एक इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा चीज़ क्या, देखिए प्रमोटर की होल्डिंग तो सेम है, प्रमोटर की होल्डिंग भी इंक्रीज हुई है, यानी कि सितंबर क्वार्टर के अंदर प्रमोटर की होल्डिंग चौंसठ पंद्रह वो बढ़ गई चौंसठ सत्ताईस। तो एक इंडिकेशन तो ये देखने को मिला है कि प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है। सेकंड एफ ने इधर एक छब्बीस से बढ़ के एक सौ एक तैंतीस हो गई है, तो एक सेकंड पॉजिटिव इंडिकेशन ये देखने को मिला, एफ I की होल्डिंग वन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स से बढ़ के वन पॉइंट थर्टी थ्री हो गई, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। तो डी I S ने अपनी होल्डिंग सेम रखी है, डी I S ने ना घटाई है ना बढ़ाई है। और पब्लिक की होल्डिंग चौंतीस अड़तीस से घट के चौंतीस अट्ठारह हो गई है। तो हमें तो मेन क्या प्रमोटर ना एफ ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, ये हमारा को पॉजिटिव साइन मिला Result के अंदर। एक पॉजिटिव साइन ये है, इस कंपनी के सेल काफ़ी अच्छे है, ये सेकंड पॉजिटिव साइन ये है। कंपनी का ईपीएस में ग्रोथ देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर Result काफ़ी अच्छा है। तो अल्टीमेटली हम कहेंगे इसका Result और इसकी इसकी जो प्रमोटर और एफ I S की होल्डिंग है वो काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिल रही है हमारे को। तो Result हमें अल्टीमेट काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो इस Result का इंपैक्ट कहाँ तक जाएगा वो समझते हैं अब इसके चार्ट और बाकी चीज़ों के अंदर। तो देखिए plastic blends plastic blend India limited मैंने गूगल पर ओपन कर लिया। आज ये जीरो पॉइंट पचपन परसेंट तेजी के साथ ये बंद हुआ है। तो आज ये ओपन होता दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे पे, हाई मारा दो सौ उनचास रुपये पैंसठ पैसे का, लो मारा दो सौ तिरालीस रुपये दस पैसे का। फिफ्टी टू हाई है इसका तीन सौ छः रुपये, फिफ्टी टू लो दो सौ पाँच रुपये बीस पैसे का। कंपनी का आपसे उन्नीस सौ इक्यानवे ट्रस्ट कर सकते हैं हम कंपनी के ऊपर। इसने पाँच दिन में हमें तक ढाई परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर तीन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर माइनस में तेरह परसेंट दिए हैं और ईयर टू डेट के अंदर भी पाँच परसेंट की ग्रोथ दिखाई है हमारे को। अभी शेयर चला नहीं, लास्ट छः महीने से मूवमेंट नहीं देखने को मिला है। तो अब चलते ज़्यादा इसके अंदर इसके चार्ट पे पैटर्न खोलते हैं। तो सबसे पहले हम इसका वीकली चार्ट देखते हैं। तो वीकली चार्ट पे क्या इंडिकेशन दिख रहे हैं हमारे को, तो देखिए वीकली चार्ट इसका ओपन हो रहा है ये। तो वीकली चार्ट पे ना एक करेक्टिव नैरो के बाद यानी कि एक आज इन्वर्टेड हैमर बन रही है। इस वीक जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल बन रही है इसका इंडिकेशन हमारे को तेजी के इंडिकेशन दिख रहे हैं। तो वीकली चार्ट पे तो शेयर अच्छा खासा करेक्शन के बाद अप ट्रेंडिंग की तरफ है और एम एस सी डी पे एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है वीकली चार्ट पे। आर एस आई हमारा फिफ्टी का वो जा चुका है, फिफ्टी पास क्रॉस करने वाला है। तो जैसे अगर हमें अब इसमें बाय करना है तो दो सौ चालीस के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं आप। दो सौ चालीस के स्टॉप लॉस से आप इसे बाय कर सकते हैं। अब इसके अंदर और क्या इंडिकेशन है वो देखेंगे। तो हम इसका डेली चार्ट ओपन करते हैं। तो डेली चार्ट पे देखिए एक इंडिकेशन दिखा है यहाँ पे, ये ना इस डोजी का कोई इंडिकेशन नहीं होता क्योंकि ना ये गिरावट के इंडिकेट करती है ना तेजी को इंडिकेट करती है। इस इस डोजी को हम ब्रेक एक नेकलेस डोजी बोल के इसको नेगराइट करते हैं। तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था 230 पे, तो यहाँ से क्या है करेक्टिव लेवल पे करेक्शन होने के बाद शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा और एक एक इंडिकेशन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे एक करेक्ट क्रॉस मूविंग देखने को मिल रही थी। तो क्रॉस मूविंग जैसी और भी क्रॉस मूविंग आएगी तो देखिए M S C D up trending की तरफ है, आर एस ए अच्छा खासा सिक्सटी थ्री का अबव चल रहा है और राउंडिंग पैटर्न का शेयर चल रहा है इस टाइम पे। देखिए राउंडिंग पैटर्न है, बाकी इसमें इसमें आपको ढाई सौ, दो सौ पचास से लेकर दो सौ साठ तक के लेवल आपको ईजी दिख जाएंगे इसके अंदर। तो यहाँ से अगर आपको बाय करना है इसके अंदर तो दो सौ चालीस से स्टॉप लॉस से बाय करिए। तो पहला टारगेट हमारा यहाँ से ढाई सौ रुपये का है, दूसरा टारगेट हमारा दो सौ पचपन है, तीसरा टारगेट दो सौ साठ रुपये का। क्योंकि दो सौ साठ तक में इसमें कोई हडल नहीं है, क्योंकि अच्छी खासी गिरावट के बाद शेयर अब मूवमेंट लेगा। जैसे ही इसके ब्रेकआउट खत्म होंगे, यानी कि जैसे ही हंड्रेड डेज के एमओ को तोड़ेगा टू हंड्रेड डेज़ के एमओ को तोड़ेगा, वन फिफ्टी डेज़ के एमओ को तोड़ेगा तो और तेजी देखने को मिले। दो सौ साठ तक लेवल आपको ईजी दिख जाएंगे इसके अंदर। चार्ट का भी बता रहा हूँ, एक वीक के अंदर सारे टारगेट हिट होंगे, तो आपके पास ऐसा होल्ड रखिए। और Result काफ़ी अच्छा है, कंपनी का इंडिकेशन काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं और चार्ट पे भी अभी गिरावट का कोई संकेत नहीं है। देखेंगे आज गिरावट हुई, मैं गिरावट को कवर करके ऊपर की ओवर ऊपर के ऊपर की तरफ जाके ही क्लोज हुआ है, यानी ये डोजी जो बनी है ऊपर की तरफ क्लोज होकर बनी है, ना कि नीचे की तरफ। तो इंडिकेशन हमारे को तेजी के हैं। दो सौ चालीस के स्टॉप लॉस से बाय करें, दो सौ साठ तक के टारगेट आपको ईजिली दिख जाएंगे दस दिन के अंदर। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.